जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? I hope कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम सीखेंगे कि Roll Number Sheet कैसे फिल करते हैं। रोल नंबर जो शीट है जो आपको बोर्ड के अंदर दी जाती है वो कैसे फिल करते हैं। ये वाली आपको शीट दी जाएगी और इसको कैसे फिल करना है, ठीक है। फर्स्ट पे आप लोगों को ये शीट दे दी जाएगी, ठीक है। और फिर आप लोगों ने क्या करना है, पॉइंटर से आप लोगों ने ये फिल करनी है। मैं मार्कर से कर रहा हूँ लेकिन आप लोगों ने पॉइंटर यूज़ करना है। तो यहाँ पे आप लोगों का कल जो पेपर है, जिसी का, मतलब इंग्लिश का है, मैथ का है, कंप्यूटर का है, कौन सा पेपर है, तो हम इंग्लिश का पेपर मान लेते हैं। तो कल जो आपका पेपर होगा 9th class का, ये गौर से बात सुन ले, तो आपकी डेट क्या है वो 28 होगी। तो आपने यहाँ पे क्या लिखना है, पहले डेट लिखनी है, यहाँ पे 2, ठीक है। यहाँ फिर आपने क्या लिखना है, 28। यहाँ पे आपने मंथ आपका होगा 5, अंडरस्टैंड। और उसके बाद ईयर कौन सा होगा, 2022। अब पेपर आपका कौन सा है, अगर आप मॉर्निंग टाइम पेपर दे रहे हैं तो फिर आप मॉर्निंग टाइम फिल करेंगे, इधर मॉर्निंग टाइम लगाएंगे। ये बबल आपने बिल्कुल ज़बरदस्त करके फिल करनी है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपका जो रोल नंबर है जो आप लोगों को दी जाती है स्लिप, उसके ऊपर रोल नंबर होता है, वो आप लोगों ने यहाँ पे पुट करना है। जैसे कि मेरा रोल नंबर है दो लाख चार हज़ार बीस, ये रोल नंबर है, ठीक है। यहाँ पे मैंने ये रोल नंबर पुट किया है। पॉइंटर से करेंगे तो आपका, और एक बात बताऊँ, आपका जब मल्टीपल चॉइस आता है वो भी आपको बताता हूँ। अब आपने ये 2 है तो यहाँ पे आपने यहाँ पे फिल कर देना है, ये बबल फिल कर देना है। फिर आपके पास 0 है तो ये बबल 0 में फिल करना है आप लोगों ने ऐसे। अगर 4 है तो यहाँ पे आपने 4 फिल करना है। ये इसमें गलती नहीं होनी चाहिए और ये बबल बाहर भी जाने नहीं चाहिए। और फिर अगर 0 है तो फिर 0 में, ठीक है। फिर 2 है तो आपने 2 में पुट करना है ये, फिर 0 है तो 0 में। इसी तरह आपने अपना रोल नंबर लिखना है। अब मल्टीपल चॉइस होते हैं, उसका पेपर कोड होता है। जैसे कि मैं आप लोगों को ये दिखाऊं, मेरे पास ओल्ड पेपर कोड पड़ा हुआ है। ये देखें, यहाँ पे पेपर कोड लिखा होता है। ये देखें, यहाँ पे पेपर कोड आपका इधर भी लिखा हो सकता है पेपर के ऊपर, ये ओल्ड है पेपर, ठीक है। तो यहाँ पे आपका कोड होगा। जैसे मैं लिखूँगा ये six eight double three, six eight double three. ये आपको जब मल्टीपल चॉइस देंगे ना तब आएगा डबल थ्री, अंडरस्टैंड। अब इसको भी फिल करना है आप लोगों ने। 6 कहाँ पे है, यहाँ पे, एट कहाँ पे, यहाँ पे। अब डबल थ्री कहाँ पे है, ये रहा, यानी थ्री ये रहा और इस खाने में यहाँ पे आपने ये फिल कर लिया, ठीक है। अब नीचे चला जाना है, नीचे आपकी जो डेट है यहाँ पे आपने लिखनी है। आपका पेपर इंग्लिश का अट्ठाईस पाँच ट्वेंटी ट्वेंटी टू, ये सारा आपने लिखना है। और उसके बाद आपका पेपर कौन सा हो रहा है, मैट्रिक का, तो मैट्रिक लिखेंगे, इंटर होगा तो इंटर लिखेंगे। मॉर्निंग में है तो पार्ट वन लिखेंगे, सॉरी नाइन्थ में है तो पार्ट वन लिखेंगे, टेंथ में है तो पार्ट टू लिखेंगे। और आप एनुअल एग्जाम लिख रहे हैं तो फिर एनुअल यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। और नीचे आ जाना है, नीचे आपने यहाँ पे सब्जेक्ट आपका कौन सा इंग्लिश का है तो फिर आप लोगों ने यहाँ पे इंग्लिश लिखना है, अंडरस्टैंड। यहाँ पे आपने अपना नाम लिखना है, ठीक है। इंग्लिश में लिखना चाहें तो इंग्लिश में, जैसे कि मैं लिखूँगा मोहम्मद अफजल, ठीक है। और फादर का नेम क्या है वो आप लोगों ने यहाँ पे लिखना है, जैसे मैं लिख रहा हूँ नूर हसन जी, ये मैंने Roll Number लिख लिया, ठीक है। यहाँ पे नीचे जो है आप लोगों ने लिखना होता है Roll Number जो है इन वर्ड्स, इन वर्ड्स के अंदर लिखना होता है, यानी कि उर्दू के अंदर लिखना होता है। तो Roll Number जो मैंने ऊपर पुट किया है ये देखें, दो लाख चार हज़ार बीस, वो मैं लिखूँगा यहाँ पे, दो लाख चार हज़ार बीस, ये मैंने यहाँ पे Roll Number लिख दिया, ठीक है। और यहाँ पे नीचे क्या करना है, नीचे आप लोगों ने अपने सिग्नेचर कर देने हैं। यहाँ पे ये आपने सिग्नेचर कर देने, यहाँ पे नीचे सुपरिटेंडेंट सिग्नेचर करेगा। अब नेक्स्ट पेज आ जाता है, उसको भी आप लोगों ने सॉल्व करना है। यहाँ पे आप लोगों ने अपना नाम लिखना है उर्दू के अंदर। अब ये सारा काम आप लोगों ने उर्दू में करना है, ठीक है। जैसे कि मैं लिखूँगा यहाँ पे ये मार्कर फैल रही है, मैं यहाँ पे पॉइंट बॉल पॉइंट से लिख देता हूँ। जी गाइस, असल में ये जो है ना प्रिंटिंग वाले पेज बहुत गंदे लगाते हैं यहाँ पे। अब ये मजमून कौन सा है, इंग्लिश है, तो फिर मैं यहाँ पे इंग्लिश ही लिखूँगा। अंडरस्टैंड। अब यहाँ पे आपका पर्चा कौन सा है, ठीक है, पर्चे के ऊपर लिखा होता है फर्स्ट है, सेकंड है, थर्ड है, इसी तरह आपके ऊपर लिखा होता है। यहाँ पे आपको नज़र आएगा, ये देखें ऊपर लिखें ना, ये पर्चा वन, ये देखें इस तरह से। तो फिर आप यहाँ पे क्या लिखेंगे, फर्स्ट। अब ग्रुप कौन सा है, शाम को दे रहे हैं, सुबह को दे रहे हैं, मैं सुबह को कह रहा हूँ, यहाँ पे सुबह पे क्लिक कर देना है। बोर्ड लिखा हुआ है ऑलरेडी हमारा सही वाल है। यहाँ पे आप लोगों ने क्या लिखना है, रोल नंबर लिखना है। तो रोल नंबर क्या था हमारा, दो लाख चार हज़ार बीस, ये रोल नंबर था, ठीक है। अब क्या है कि अब यहाँ पे आपने अपने नाम लिख लेना है, या यहाँ पे वालिद का नाम, यहाँ पे आपका इम्तिहान कौन सा दे रहे हैं, मैट्रिक दे रहे हैं, तो फिर यहाँ पे आप मैट्रिक लिखेंगे, ठीक है। अब कौन सा है, सालाना है, यहाँ पे सालाना पुट करेंगे। अब आपका यहाँ पे लिखा होगा बोर्ड कौन सा है, किस प्लेस पे आप दे रहे हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है इम्तिहानी सेंटर कौन सा है। तो ये यहाँ पे मैं जो पुट कर रहा हूँ, जो ये आपकी गवर्नमेंट स्लिप के ऊपर मिलेगा, जो आपकी गवर्नमेंट स्लिप है, मतलब स्लिप दी हुई ना, उसमें आपका दिया हुआ है। जैसे मैं लिखा हूँ गवर्नमेंट हाई स्कूल मलकांस, ये, ठीक है, ये आपकी स्लिप के ऊपर लिखा हुआ है, लिखा होगा, ठीक है। उसके बाद आप लोगों ने ये यहाँ पे कुछ नहीं करना, यहाँ पे आपने अपना थंब लगाना है, वो खुद आपसे लगवा लेंगे, ठीक है। यहाँ पे आपने डेट लिख देनी है, कौन सी डेट को पेपर दे रहे हैं, पच्चीस पाँच दो हज़ार बाईस। अंडरस्टैंड, ये भी काम कवर हुआ। अब यहाँ पे नीचे आपने मजमून कौन सा है, इंग्लिश, ठीक है। पेपर कौन सा है, फर्स्ट। ग्रुप कौन सा है, सुबह। मतिहान आपका वो जो है मैट्रिक है, और सालाना है, और यहाँ पे 2022, ठीक हो गया। और आपने यहाँ से कुछ भी नहीं करना, यहाँ पे और कुछ भी नहीं करना, ठीक है। अब इसकी बैक साइड पे हम चले जाते हैं। ये यहाँ पे ये इस फ्रंट की बैक साइड होती है, उसके ऊपर लिखा होता है। अब जो पेपर कोड है, ठीक है, वो आपने लिखना था। पेपर कोड मैंने क्या आपको बताया था, यहाँ पे जो पेपर कोड मरूजी का है वो आपने फिल करना है, अड़सठ डबल थ्री, यानी कि सिक्स एट डबल थ्री आपका था। तो सिक्स कहाँ पे है, ये आपने फिल करना है। ये देखें, ये इंक भी फैल रही है, आपके वहाँ पे नहीं होगी क्योंकि आपके वहाँ पे पेपर लगे होंगे। यहाँ पे इंक इसलिए फैल रही है कि ये पेपर गंदा लगाते हैं वो प्रिंटिंग करने वाले, ठीक है। ये डबल थ्री। अब मल्टीपल चॉइस आप लोगों ने जो फिल करने हैं, यहाँ पे ए बी सी का ऑप्शन होगा, वो यहाँ पे लिखने होंगे। फॉर एग्जांपल पहला क्वेश्चन है मल्टीपल चॉइस का, यहाँ पे मैं आपको दिखाता भी हूँ। ये मल्टीपल चॉइस है, आपने यहाँ पे ऊपर टिक कर लेना है। फॉर एग्जांपल आपका, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, ये है, दूसरे का ये है, तीसरे का ये है, इस तरह से, ठीक है। तो फिर आप यहाँ पे क्या लगाएंगे, पहले का बी, दूसरे का ए, तीसरे का सी, इस तरह से, यानी कि तीसरे का भी बी, पहले का क्या था बी, इस तरह से लगाएंगे आप। ये जब आपका मल्टीपल चॉइस होगा ना, पहले लगा लेने हैं, तो फिर ये ए बी सी लगाना है, ठीक है, क्योंकि ये जो आपके आंसर होंगे वो लगाने हैं, ठीक है। ये देखें इसे बारह हो सकते हैं, तेरह हो सकते हैं, ये इस तरह से, ये खुद नहीं फिल करना है, ये यहाँ वहाँ पे आंसर जो करेक्ट होंगे ना उसको देख के फिल करने हैं, ठीक है। यानी कि जो आपका आंसर ठीक होगा उस, उसके ऊपर जाके आपने ए बी सी फिल करना है इसे। ये ले इस तरह से मैंने कितने फिल कर दिए, दस कर देता हूँ। ये तो मैं वैसे आपको समझा रहा हूँ ये सारी चीज़ें जी। ये अब मल्टीपल चॉइस वाला सिस्टम हो गया। अब आपके सामने एक और चीज़ तरह आती है, वो ये आती है, यहाँ पे आपने लिखना शुरू करना है। यहाँ पे पहले पेपर के अंदर लाइन लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप ये लाइन ना लगाइएगा, ठीक है, यहाँ पे। और दूसरे के ऊपर आप निशान लगा सकते हो, ऊपर लिखा भी हुआ है एक बार, यानी कि एक बार लाइन कुछ तहरीर ना करें, यानी कि इधर जो है कोई चीज़ लिखनी नहीं है, ठीक है। यहाँ पे आप लोगों का है कि ये जो है ना यहाँ पे लिखें। अब आपका इंग्लिश का पेपर है तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपका पहला क्वेश्चन आएगा, यानी कि क्वेश्चन का आपने यहाँ पे लिखना है क्वेश्चन नंबर ये मैंने यहाँ पे लिखना था, सॉरी आगे हो गया, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू। अब आपके पास टाइम शॉर्ट होता है तो फिर आप लोगों ने क्या करना है, यहाँ पे आपने जो जुज़ का आंसर लिखना है, फॉर एग्जांपल मैं इस तरह से लिख रहा हूँ, उसको इस तरह से स्टैब्लिश कर देना है, ठीक है। ये देखिए जितना प्यारा करेंगे उतने ज़्यादा अच्छे नंबर आएंगे, ठीक है, इस तरह से। अब आपने उसका आंसर लिखना है यहाँ पे, यानी कि मैं उस इस जुज़ का यहाँ पे आंसर लिख रहा हूँ, ठीक है, इंग्लिश का पेपर है। दूसरा भी है, दूसरा भी इस तरह से। अब आपने ये इसका आंसर लिख लिया, फिर आपने क्या करना है इस तरह से, अब दूसरे का लिखना है, दूसरे का इस तरह से। ये मैं अक्सर बच्चों को बताता हूँ, अगर आप ये करते हैं ना इस तरह से तो आपको नंबर जो है ना वो बहुत ज़्यादा मिलते हैं, मतलब वो आपकी जो है ना कमाल की चीज़ें देखना चाह रहा होता है। तो ये जो है आप लोगों ने इस तरह से काम करना है। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। अगर चैनल पे नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन को दबा के ऑल पे क्लिक कर दें ताकि आने वाली वीडियो भी आपको बआसानी से मिल सके। अल्लाह हाफिज़।